मोहनगंज थाना है अमेठी जनपद में, जहाँ के बड़े ही सामंतवादी विचारधारा के वहाँ पर नेता हैं, जोगी के बिरादरी के, उन्हीं के संरक्षण में वो रहते हैं, चाहे वो उसका डकैती का मास्टरमाइंड विपिन सिंह हो, चाहे उनका भाई विवेक सिंह हो, चाहे वो बगल के गांव का जो है कि विनय शुक्ला हो, अनुज प्रताप सिंह अनुज प्रताप सिंह हो, दुर्गेश प्रताप सिंह हो, पुष्पेंद्र सिंह हो, सचिन सिंह हो। और यह पता लगा कि जो डकैती हुई भरत सोनी की दुकान पर सोने और चांदी की, वहाँ पर एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए का आभूषण और तीन लाख नकदी की चोरी हुई, डकैती हुई। वहाँ पर सी सी टीवी लगी होगी, सर्राफा का मार्केट है, उसका फुटेज को आउट करना चाहिए था पुलिस को। दो तारीख को इसी घर से एक 22 साल के लड़के मंगेश यादव को उठाया जाता है, बहुत बड़ा डकैत घोषित कर दिया जाता है। सात मुकदमे पंजीकृत थे, गैंगस्टर एक लगा दिया, गैंगस्टर तो लौटर राम निषाद पर भी लगाया जा सकता है। ये भारतीय जनता पार्टी के सरकार में जो चल रहा है। और आज का जो कल्याण सिंह के समय में एसटीएफ था, जिसको स्पेशल टास्क फोर्स कहते थे, जब से योगी जी प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं, एसटीएफ का नाम चेंज हो गया है ठाकुर स्पेशल फोर्स या सवर्ण टास्क फोर्स भी कह सकते हैं। लड़के को उठाया जाता है दो तारीख की भोर में, पाँच तारीख के चार बजे इनकाउंटर दिखा दिया जाता है। एसटीएफ के लोग इतनी पटकथा बनाते हैं, जब दो तारीख को उठाए तो पाँच तारीख को इनकाउंटर कैसे हो गया, लड़के के पास हथियार कहाँ से आ गया? और पुलिस ने जि, जिस रूप में फेक इनकाउंटर हुआ है, फर्जी इनकाउंटर हुआ है, अगर आमना सामना होता तो बीस किलो मीटर होता, तीस मीटर होता, पंद्रह मीटर दूरी से होता, लेकिन सर में सटा करके एसटीएफ के लोगों ने उसी तरह गोली मारा जैसे अतीक और परवेज का पुलिस के संरक्षण में जो है तीन भाड़े के बदमाशों को आगे, बच्चों को आगे करके और एसटीएफ के लोगों ने गोली दागा, उसी तरह मंगेश की हत्या जो है सर में सटा करके रिवॉल्वर गोली मारी गई। अच्छा, दूसरी बात ये आती है कि यादव और मुसलमान के छाती और सर में गोली लगती है, क्या गोली जाति पहचान जाती है क्या? वहीं पर सचिन सिंह और पुष्पेंद्र सिंह के पैर में गोली लगती है और इसके सर में लगती है कि चेहरा पहचानने में शायद गांव वाले लोग रहे होंगे, चेहरा नहीं पहचान में आया होगा। और जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ जी, सबसे बड़ा जातिवादी, सामंतवादी।